आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग करेंगे Environmental Studies यानी कि evs, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन में आज हम लोग उसका दूसरा यूनिट पढ़ेंगे। अगर आपने इसका पहला यूनिट नहीं देखा, इसके अलावा आप लोगों ने अगर सिलेबस नहीं देखा है तो हमारे examdih के चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट में देखिए Environmental Studies लिखा रहेगा evs, वहाँ जाके आपको सबसे पहले सिलेबस देखना है, उसके बाद यूनिट वन देखना है और उसे कॉपी में नोट कर लेना है, इसके बाद यूनिट टू देखना है, ठीक है। यूनिट टू को, ठीक है, हम लोग ने हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के स्टूडेंट के लिए तैयार किया है। तो सबसे पहले हिंदी मीडियम से शुरुआत करते हैं, जो कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है। इसके बाद इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट के लिए भी इसी में है। तो अब आपको जो है इसको समझना है सबसे पहले कि इसमें कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि हम लोग को एग्ज़ाम के हिसाब से पढ़ना होगा। तो पूरा सिलेबस में आपको ये पॉइंट दिया है, जो यहाँ पे हिंदी में लिखा है ना, ये वाला क्या क्या लिखा है, पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा और अवधारणा, पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना जिसमें जैविक और अजैविक घटक हैं, पारिस्थितिकी तंत्र के कार्य हैं, भौतिक ऊर्जा प्रवाह है, जैविक खाद्य श्रृंखला खाद्य जाल है, पारिस्थितिकी के उत्तराधिकार हैं और जैव भूरसायन उत्पादकता की अवधारणा है, पारिस्थितिकी जो पिरामिड है, समस्थिति है जिसे समन्वय भी कहते हैं, और इसके प्रकार हैं, है ना, पारिस्थितिकी तंत्र के प्रकार हैं। तो ये सारे पॉइंट्स को हम लोग को पढ़ना है, ठीक है। हालांकि इस पॉइंट्स को अगर डिटेल में आपको पढ़ाया जाए तो बहुत लंबा होगा, एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट मतलब इसको समझिए आप, यहाँ से ये वाला जो पॉइंट दिख रहा है ना, इसको ही बहुत ज़्यादा एक एक घंटा का लेक्चर इससे बन सकता है। लेकिन अब हम लोग का एग्जाम सामने है, ठीक है, मान लीजिए कि एक महीने के बाद एग्जाम होने वाला है, तो हम लोग को क्या करना है कि इस हिसाब से इसको पढ़ना है शॉर्ट करके, ठीक है। तो विस्तार से व्याख्या का मतलब उतना विस्तार से नहीं है, यहाँ शॉर्ट करके बताया गया है ताकि आप इस चीज़ को अपने दिमाग में फिट कर सकें, बैठा सकें, ठीक है। अगर आप लिखते हैं तो और बेहतर है, नहीं लिखते हैं तो भी बेहतर ही है, क्योंकि आप इसे दिमाग में तब तक आपका बैठ जाएगा। तो पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में आपको सबसे पहले समझते हैं, है ना। तो यहाँ पे समझाते हैं कि क्या है जैव प्रणाली की परिभाषा, है ना, वो जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो क्या है। तो देखिए यहाँ लिखा है, जैव प्रणाली एक जटिल प्रणाली है जिसमें जीवित प्राणियों, जिसमें कि जैविक घटक आते हैं और उनके भौतिक परिवेश शामिल होते हैं और एक इकाई के रूप में मिलकर कार्य करते हैं। इसमें प्रकृति और भौतिक पहलुओं के साथ साथ प्राणियों के आपसी परस्परागमन और संबंधों को भी शामिल किया जाता है। जैव प्रणाली में ऊर्जा की प्रवाह और पोषक तत्वों के साइकिलिंग जैसे प्रक्रियाओं का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो ये जो जैव प्रणाली है, ठीक है, यानी कि हम लोग का जो Ecosystem है, ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र है, ये इसी प्रकार से काम करता है कि यहाँ पर सभी जैविक और अजैविक घटक शामिल रहते हैं और मिलकर कार्य करते हैं, ठीक है। यानी कि जीवन का संचालन जिस तरीके से होता है उसे बोलते हैं जैव प्रणाली, यानी कि हमारा पारिस्थितिकी तंत्र। ये तो इसकी परिभाषा हो गई। अब इसके संरचना कैसे इसको समझते हैं ना, जैविक प्रणाली की संरचना। सबसे पहले आता है इसका जैविक घटक।
तो जैविक घटक को समझते हैं कि जैविक घटक क्या है। तो जैविक घटक में बताया गया है कि वे प्राणियाँ शामिल होती हैं, इसमें सूक्ष्मजीव से लेकर पौधे से लेकर जानवर सभी जीवित प्रणा जो प्राणी होते हैं ना वो शामिल होते हैं इसमें। और जैविक घटक एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं, भक्षण करते हैं, सहयोग करते हैं और इस माध्यम से जिंदा रहते हैं। अब यहाँ पर कौन-कौन सी बातें बोली गई है? प्रतिस्पर्धा, भक्षण, सहयोग, यानी कि एक दूसरे से कंपटीशन करते हैं कि हमको ज़्यादा लेना है। और भक्षण मतलब एक जानवर दूसरे जानवर का शिकार भी कर देता है खुद को बचाने के लिए, और कई बार जानवर जो है सहयोग करते हैं एक दूसरे का आगे बढ़ने के लिए, ठीक है, चाहे पेड़ पौधे जानवर, इस प्रकार से जैविक घटक बने रहते हैं। अब अजैविक घटक को समझते हैं। अजैविक घटक क्या है? अजैविक घटक जो है ये जैव प्रणाली में नहीं रहने वाले कारक है, मतलब निर्जीव हैं, और जीवित प्राणियों के वितरण और प्राणियों की प्रजाति की विपणन में प्रभाव डालते हैं। ये जो अजैविक घटक हैं ये भौतिक कारक हैं, ठीक है, जैसे कि तापमान, सूर्य किरणें, पानी, मृदा, हवा की गुणवत्ता, ये सारी चीज़ों को हम लोग बोलते हैं अजैविक घटक। और जैविक घटक में पेड़ पौधा, ठीक है, पशु पक्षी, सूक्ष्मजीव, ये सब सारी चीज़ें जीवित है, तो ये सारी चीज़ें जैविक होंगी। और अजैविक में तापमान, सूर्य की किरणें, पानी, मृदा संरचना, हवा की गुणवत्ता, भूवैज्ञानिक सुविधाएं, ये सारी चीज़ें क्या है? अजैविक है। तो जैविक और अजैविक मिलकर जैव प्रणाली तैयार कर देते हैं, क्योंकि जीवित चीज़ों को यहाँ पर जिंदा रहने के लिए भी अजीवित चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब जैव प्रणाली के कार्यों को समझते हैं। सबसे पहले भौतिक प्रक्रिया यानी ऊर्जा प्रवाह। ऊर्जा प्रवाह के बारे में अगर आपको समझना है तो आप ऐसे समझिए कि एक जानवर का जो ऊर्जा है वो दूसरा जानवर में कैसे ट्रांसफ़र हो जाता है, ठीक है। यानी कि जैव प्रणाली को नियमित ऊर्जा की आवश्यकता होती है और पादप जो है उस ऊर्जा को सबसे पहले प्राप्त करते हैं प्रकाश संश्लेषण की सहायता से। तो प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से पेड़ पौधे सूर्य का एनर्जी को अपने यहाँ जमा कर लेते हैं और फिर उसी ऊर्जा को कौन लेता है? मान लीजिए कि बकरी ने खा लिया उस घास को, हिरन ने खा लिया उस पादप छोटे मोटे को, तो वो ऊर्जा किसके पास चली गई? हिरन के पास या बकरी के पास। हिरन को खा लिया बाघ ने, तो वो ऊर्जा बाघ के पास चला गया। बाघ जब मर गया तो उसको खा लिया चील ने, तो ऊर्जा चील के पास चला गया। और चील जब मर गया तो उसको खा लिया छोटे छोटे सूक्ष्मजीवों ने, तो ऊर्जा चला गया सूक्ष्मजीव के पास। और जब सूक्ष्मजीव मर गए तो मिट्टी में मिल गए और उस मिट्टी को वापस सोख के अगला पादप तैयार हुआ। तो अगर आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो एक ऊर्जा का क्या है, एक चक्र है, एक प्रवाह है जो कि एक से दूसरे में धीरे धीरे जा रहा है, ठीक है। तो ये प्रोसेस चलते रहता है। यहाँ पर एक बात बताई गई है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऊर्जा जो प्रवाह है ना वो एक देशिक होता है, है ना, एक दिशीय होता है और हर बार प्रत्येक संकलन के साथ कम होते जाता है। मतलब एक दिशा में होता है, इस प्रकार से एक दिशा में होता है, ठीक है। एक से दूसरा में, मान लीजिए पादप से चला गया हिरन में, हिरन से चला गया बाघ में, ऐसे करके एक दिशिक होता है। और यहाँ पर एक बात और बताया गया है कि हर एक एक लेवल के बाद ये कम होने लगता है। मान लीजिए कि सूर्य का जो ऊर्जा है वो है 100%, अब वो ऊर्जा चला गया पादप के पास प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से 90% हो गया। अब उसको खा लिया हिरन ने तो ऊर्जा हो गया 80% हिरन के पास। अब वो ऊर्जा चला गया बाघ के पास तो वो हो गया आप लोग का 60%, बाघ से चील में 40%, चील से सूक्ष्मजीव में 20% और वापस वो 20% जो है मिट्टी में जाकर मिलकर ख़त्म हो जाता है। मतलब वहाँ से ट्रांसफर होकर सीधा पेड़ पौधों में वापस 100% के रूप में चला जाता है। तो ये जो प्रवाह है ये प्रवाह भौतिक क्रियाओं के माध्यम से होता है, इसलिए इसे भौतिक प्रक्रिया ऊर्जा प्रवाह कहते हैं। अब जैविक प्रक्रियाओं को देख लेते हैं। जैविक प्रक्रिया क्या होता है? इसमें जो चीज़ें शामिल है वो शामिल है खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल और पारिस्थितिकीय उत्थान। तो खाद्य श्रृंखला क्या होती है, यही जो मैंने आपको बताया, ठीक है, कि यहाँ पर यह बता रहा है कि जैव प्रणाली में एक दूसरे के संबंध के माध्यम से ऊर्जा और पोषक तत्वों का संकलन और प्रणाली में संचार को दर्शाने वाली कई जुड़ी खाद्य श्रृंखलाएं होती है। एक खाद्य श्रृंखला एक रेखांकित प्रतिनिधित्व होती है जो बताता है कि कौन किसे खाता है, जबकि खाद्य जाल क्या बताता है, खाद्य श्रृंखलाओं के समूह को दर्शाता है खाद्य जाल, ठीक है। तो कौन किसे खाता है, जैसे मैंने अभी बताया, घास को हिरन खाता है, हिरन को बाघ खाता है, बाघ को चील खाते हैं और चील को सूक्ष्मजीव। तो ये कौन किसे खाता है, ये हो गया आहार खाद्य श्रृंखला। और खाद्य श्रृंखलाओं को जब जाल बन जाए, बहुत ज़्यादा खाद्य श्रृंखला हो जाए, ठीक है, तो उसे हम लोग बोलते हैं खाद्य जाल या फिर आहार जाल, ठीक है। और पारिस्थितिकी उत्थान एक प्रणाली है, ठीक है, जो कि प्रजाति के संरचना और विकास के लिए धीरे धीरे परिवर्तन को बताता है, दर्शाता है कि किस प्रकार से उस पर बदलाव आ रहे हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला हम लोग का पॉइंट है जैव भौतिक प्रक्रियाएं, यानी पोषक तत्व किस प्रकार से एक दूसरे से ट्रांसफर होते हैं। तो पोषक तत्व की संरचना में मूल्यांकन और पुनः संचालन के माध्यम से आवश्यक तत्वों जैसे कार्बन, नाइट्रोजन, फास्फोरस का परिसंचरण होता है और यह प्रक्रिया जैविक और अजैविक घटकों को शामिल करती है, जहां संगठनशील कार्यों के माध्यम से पोषक तत्वों का प्राप्ति होता है, उसका उपयोग होता है, उद्गम होता है और त्रियचन होता है। यानी इस प्रकार से पोषक तत्वों को एक से दूसरे जगह में ट्रांसफर होता है, ठीक है। जैसे आप कार्बन चक्र के बारे में पढ़े होंगे, नाइट्रोजन चक्र, फास्फोरस चक्र, तो ये जो प्रोसेस है किस प्रकार से एक से दूसरे पादप में जाती है, इसी को बोला गया है पोषक तत्व की संचार। अब आते हैं उत्पादकता, पारिस्थितिकी पिरामिड और समन्वय के सिद्धांत में। उत्पादक एक प्रणाली है और नवीनतम जैविक ऊर्जा के रूप में जो संकलित होती है उसको मापने का एक माध्यम है। यानी बताती है यह प्रणाली की कितनी ऊर्जा को फिर से उत्पन्न कर सकती है और कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह मूल ऊर्जा के स्रोत से संचालित होती है, इसे अपवर्जन और अवगमन के माध्यम से नष्ट होती है। तो यहाँ पर उत्पादकता मतलब ऊर्जा का जो उत्पादन हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है और फिर वो ऊर्जा कितने जगहों पर जंतुओं तक, जीव जंतुओं तक, पादप तक वो पहुँच रही है, ठीक है, और किस माध्यम से वो ऊर्जा जो है नष्ट हो, मतलब एक प्रकार से नष्ट होती है, ठीक है। तो मूल ऊर्जा जो है कहाँ से आता है और कहाँ तक वो जाता है, इस बात को उत्पादकता के अंतर्गत बताया गया है। और इसके अलावा है पारिस्थितिकी पिरामिड, इसमें एक प्रणाली है जो कि संवेदनशील प्राणियों की संख्या और ऊर्जा के स्तर को दर्शाती है। इसमें हम हर एक स्तर पर एक समूह की संख्या या ऊर्जा की मात्रा को नीचे से नीचे के स्तर से कम होने लगती है। जैसे मैंने बताया कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे कि ये घास है, ठीक है, और घास के बाद घास को खा लिया हिरन ने, हिरन को खा लिया बाघ ने, बाघ को खा लिया चील ने, तो यहाँ से जो है धीरे धीरे क्या होने लगेगा, कम होने लगेगा। क्या कम होगा, ऊर्जा का जो लेवल है वो धीरे धीरे कम होने लगेगा, ठीक है। समन्वय, समन्वय की अगर बात करें तो समन्वय जैव प्रणाली में स्थिरता और संतुलन का माध्यम है। ये बताता है कि जैविक और अजैविक प्रक्रियाओं के माध्यम से प्रणाली अपनी स्थिति को बनाए रखने में कितना सक्षम है। समन्वय आपको प्रणाली के सामरिक बदलाव के प्रति संवेदनशील बनाता है और प्राणियों, पोषक तत्वों और पर्यावरण के बीच संतुलन की सुरक्षा करता है। यानी समन्वय के तहत इस बात को बताया गया है कि किस तरीके से जो जैव प्रणाली है वो संतुलित है, है ना, इसी को समन्वय बोलते हैं। अब हम लोग को बताया गया पारिस्थितिकी तंत्र के प्रकार। देखिए यह क्या क्या प्रकार है। सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र का जो प्रकार है वो स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र। इसके तहत आपको कौन कौन चीज़ों को पढ़ना होता है। इसके तहत आप पढ़ेंगे घास का मैदान, रेगिस्तान, टुंड्रा वनस्पति, आर्द्रभूमि, ये सारी चीज़ें जो है स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आती है। अब इसके बाद जब आप पढ़ेंगे तो जलीय पारिस्थितिकी तंत्र आएगा और इसके तहत आप जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे झील, नदी, तालाब में किस प्रकार से जो है जीव जंतु एक दूसरे पर निर्भर हैं, जीवित हैं। इसमें आप समुद्र के बारे में भी, महासागर, प्रवाल भित्ति, ज्वार नदमुख और तटीय क्षेत्रों के बारे में भी पढ़ेंगे। इसके अलावा यहाँ पर यह भी बताया जाएगा कि पानी की गहराई, तापमान, लवणता, पोषक तत्व की मात्रा कैसी है, जिस आधार पर वहाँ पर जीव जंतु जो है बनेंगे। आप लोगों ने देखा होगा कि समुद्र के अंदर बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं, यहाँ तक कि समुद्र के अंदर पूरा जंगल का जंगल बसा होता है अंदर में, है ना, अद्भुत बात। तो इसी को जल पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं, ठीक है। ये मत इस भूल में मत रही कि जंगल सिर्फ धरती पर ही है, समुद्र के अंदर भी विशाल विशाल जंगल है, ठीक है, उतना गहरा समुद्र है। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में जब आप समझेंगे, इसको इंग्लिश में पढ़ेंगे तो आर्टिफिशियल है, आर्टिफिशियल Ecosystem है। तो इंसान क्या करता है ना, अपने तरीके से खेती का क्षेत्र बनाता है, पार्क बनाता है, ठीक है, गार्डन वगैरह, जलीय कृषि प्रणाली तैयार करता है। ये सारी चीज़ों को कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं, ठीक है। ध्रुवीय पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है? ध्रुव के बारे में आप जानते होंगे कि धरती जो है वहाँ दो ध्रुव हैं, एक उत्तरी ध्रुव एक दक्षिणी ध्रुव, और दोनों इलाका बहुत ठंडा है। तो इन इलाकों के जो जानवर होते हैं, इन इलाकों के जो पादप होते हैं, वो एकदम ही अलग होते हैं। तो इसको बोला गया ध्रुवीय पारिस्थितिकी तंत्र। अब अगर आप बात करेंगे पर्वत की, तो इसे बोलते हैं पर्वत में कौन कौन सी चीज़ें हैं, तो पर्वतीय पारिस्थितिकी तंत्र है क्या? तो ऊंचाई के साथ साथ पर्वतीय क्षेत्र में जो है तीव्र पर्यावरणीय प्रवणता के अधीन होती है, तापमान होता है, वर्षा होता है बहुत ज़्यादा मात्रा में, जिस वजह से यहाँ का जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है वो एकदम अलग होता है, ठीक है। तो फाइनली पारिस्थितिकी तंत्र की अवधारणा और घटकों को समझना हमारे प्राकृतिक दुनिया को आकार देने वाले जटिल संबंधों और प्रक्रियाओं में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। पारिस्थितिकी तंत्र का अध्ययन करके वैज्ञानिक एक बेहतर ढंग से समझ सकते हैं कि जीव परस्पर कैसे प्रक्रिया करते हैं। यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र के माध्यम से हम लोग ये समझ सकते हैं कि जीव जंतु किस तरीके से एक दूसरे पर निर्भर हैं और किस तरीके से अपना जीवन चला रहे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो हम लोग का Ecosystem है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये पृथ्वी को बनाए रखने के लिए, सुंदर बनाए रखने के लिए। और इसी वजह से evs को आपके कोर्स में जोड़ा गया है ताकि आप भी अपना एक महत्वपूर्ण योगदान दें पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया आपका हिंदी का, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये जो लेक्चर है वो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है, तो मैंने फ़िलहाल हिंदी मीडियम का आपको समझा दिया है और इंग्लिश मीडियम का भी आपको दिखा देता हूँ। ये हिंदी का आप लिख लेंगे इसको, ठीक है। अब इंग्लिश का चले आते हैं सबसे स्टार्टिंग में, ये रहा आपका इंग्लिश का, ठीक है। इंग्लिश में जो है वो इंग्लिश मीडियम वाले इसको लिखेंगे, वही वही सेम चीज़ें हैं, बस यहाँ पर एक्सप्लेन मैंने हिंदी में उसको कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसका evs, ये देखिए Environmental Studies है, ठीक है। आप देख सकते हैं environmental studies E V S unit two, वही चीज़ें हैं। Definition and concept of ecosystem है, उसका कॉन्सेप्ट बताया है, ठीक है, कि किस प्रकार से जो है Ecosystem को हम लोग स्ट्रक्चर को उसकी व्याख्या करेंगे। और इसका स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem दिया, जैसे मैंने जैविक और अजैविक बताया ना, तो यहाँ पर biotic और abiotic है। और इसके अलावा हम लोगों ने Ecosystem का फंक्शन जाना, उसका प्रणाली कैसे काम करता है। हम लोगों ने ऊर्जा प्रवाह को जाना जो कि energy flow है। फिर हम लोगों ने फूड चेन जिसे बोलते हैं आहार, आहार श्रृंखला, food web, आहार जाल, ecological succession, ठीक है, और परिस्थिति के उत्थान क्या है, और बायो के बायो इको क्या है, Biogeochemical, ठीक है, यानी कि पोषण स्तर के बारे में पढ़ा, और concept of productivity, ecological pyramid और homeostasis के बारे में पढ़ा। और फाइनली हम लोग Types of Ecosystem के बारे में पढ़े, जिसमें स्थल के बारे में, जल के बारे में, ध्रुव के बारे में, आर्टिफिशियल यानी मनुष्य द्वारा बनाया गया, वो सारी चीज़ों को हम लोगों ने पढ़ा है। तो आपको करना क्या है सबसे पहले, ठीक है, इसको लिख लेना है और इसके बाद आपको ये वाला लिख लेना है, ये, ठीक है, Ecosystem definition and concept. उसके बाद आपको इसको लिखना है स्ट्रक्चर एंड Ecosystem, ठीक है। इसको मैंने हिंदी में व्याख्या कर दिया, वापस से उसी पर जो है उतना ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है, इसमें हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। फंक्शन ऑफ Ecosystem है, ठीक है, किस प्रकार से फंक्शन करता है, या फिर Physical प्रोसेस है, energy flow किस प्रकार से होता है, देखिए लिखा है ecosystem require a continuous input of energy, ठीक है, primarily from the sun, sun से डायरेक्ट आता है, फिर जो प्लांट में जाता है और बाकी जानवर उसे खाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं Biological प्रोसेस बताया गया है, फूड चेन के बारे में क्या होता है, food web क्या होता है, और यहाँ पर Biogeochemical प्रोसेस बताया किस प्रकार से जो पोषण है वह एक दूसरे में ट्रांसफर होता है। कॉन्सेप्ट में हम लोगों ने पढ़ा उत्पादकता, productivity है, देखिए ecological pyramid है, और यहाँ पर आपको मिलेगा homeostasis, ठीक है, जो कि संतुलन बनाए रखता है। Ecosystem में क्या करता है, बैलेंस, ये देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा कि बैलेंस एंड स्टेबिलिटी वो कहाँ Ecosystem बनाए रखता है। और फाइनली इसका टाइप्स यहाँ पर दिया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं ये जो है टेरेस्ट्रियल Ecosystem है, ठीक है, जो कि वो ज़मीन वाला है, जिसमें आप लोगों ने टुंड्रा वनस्पति के बारे में पढ़ा होगा, तो आपको अब यहाँ पर दिख जाएगा टुंड्रा, वेटलैंड, डेजर्ट, ग्रासलैंड। फिर आप लोगों ने एक्वा, एक्वाटिक के बारे में यानी जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में पढ़ा, वहाँ पर आपने पढ़ा लेक, रिवर, पॉन्ड, ठीक है, ओशियन, कोरल रीफ्स, ठीक है, स्ट्रेट कोस्टल एरियाज, ये सब के बारे में आप लोगों ने पढ़ा। अब इसके बाद आएगा आपका आर्टिफिशियल, जिसमें आप लोगों ने गार्डन वगैरह के बारे में पढ़ा कि मनुष्य ने किस प्रकार अपना खुद का जंगल तैयार किया है। फिर पोलर Ecosystem के बारे में आप लोगों ने पोलर मतलब ध्रुवीय Ecosystem के बारे में पढ़ा कि ध्रुवीय क्षेत्र में रहने वाले जो जानवर और वन जंगल होते हैं अलग होते हैं। फिर पर्वतीय माउंटेन वाला आप लोगों ने पढ़ा। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग मतलब फाइनल में जो कंक्लूजन था उसको यहाँ पे जो है बताया गया है, ठीक है। ये देखिए नीचे हिंदी का है, तो यहाँ पर आपको बता देते हैं फाइनल वाले पढ़ के कि understanding the concept and the components of ecosystem provides insight into the intricate relationship and process that shape our natural world. यानी कि अगर पारिस्थितिकी तंत्र के हिसाब से हम लोग चलें तो ये नेचर बना रहेगा और सभी व्यक्ति जो है इस माध्यम से जुड़े रहेंगे। By studying ecosystem scientist can better compared how organism interact, adapt and depend on their environment. इसको पढ़ने के बाद वैज्ञानिक ये समझ पाएँगे कि किस तरीके से जो सूक्ष्मजीव है, जो जीव हैं, वो एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे, leading to informed decision regarding conservation and sustainable management practice. तो यहाँ पर ज़रूरत है कि किस प्रकार से हम लोग सस्टेनेबल तरीके से जीवन को जी सकते हैं, यानी कि पर्यावरण को बचाते हुए भी खुद का ज़िंदगी जी सकते हैं, क्योंकि पेड़ पादप हैं तभी तो इंसान भी हैं, बाकी जानवर भी हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। तो अब यहाँ पर क्या करना है आपको कि ये सारी चीज़ों को लिख लेना है, ठीक है। हिंदी वाले हिंदी में इसको लिख लें अच्छे तरीके से, और इंग्लिश वाले इसको इंग्लिश में लिख लें, और उससे अच्छे तरीके से पढ़ लें। और पढ़ने के बाद अगर आपको समझ में नहीं आ रहा ना तो उससे उसको भी आप लिखिए कमेंट में, ठीक है। कमेंट में ये चीज़ भी बताइए कि सर इस पॉइंट का ये वाला हमको समझ में नहीं आया, या फिर ये वाला पॉइंट को कैसे करके हम और आसान तरीके से समझ सकते हैं। इससे हमें ये पता चलेगा कि आप कितने सीरियस होकर इस पर ध्यान देके पढ़ रहे हैं, ठीक है। सिर्फ वीडियो देख लेने से आप नहीं समझेंगे, इसको याद रखिए। आपको सबसे पहले इसको लिखना होगा, फिर इसको पढ़ना होगा, तब जाके अपने आप को एक स्टूडेंट मानिए। जब आप अपने आप को एक स्टूडेंट मानेंगे तो आपके अंदर पढ़ने की इच्छा आएगी, और पढ़ने की इच्छा आएगी तो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। याद रखिए, दुनिया का सबसे सुंदर काम है सीखना। अगर जितना आप सीखेंगे ना, आपका जो है मन आनंद से भर जाएगा, ठीक है। लेकिन ये बहुत जन को पता ही नहीं है, लोग इंटरटेनमेंट ढूंढते रहते हैं, हंसी की चीज़ें देखेंगे, इंटरटेन करेंगे, तो ये सब चीज़ें नहीं है। आप जब, जब पढ़ेंगे तो आपको इतनी गहराई में चले जाएंगे, आपको पता चलेगा कि यहाँ तो एक अलग ही दुनिया है। और असली आनंद का दुनिया तो ये है कि हम लोग ज्ञान प्राप्त करते हैं और वो ज्ञान दूसरों को दे सकते हैं, और उस ज्ञान के माध्यम से एक सुंदर दुनिया का विकास हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए इस इकोलॉजी को यानी कि Ecosystem को यहाँ पर बताया गया है कि किस तरीके से हम मानव इस पृथ्वी को सुंदर बना सकते हैं, ठीक है, पेड़ पौधों के साथ।
जानवरों के साथ सारे अजैविक चीज़ और जैविक चीज़ों को मिला के, ठीक है। तो ExamDih तैयारी एग्ज़ाम की, आपके एग्ज़ाम की तैयारी के लिए जो है सदैव तत्पर है और आप जो है इसको अच्छे तरीके से लिख लीजिए, कोई भी डाउट्स होगा उसे पूछिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और अगर नहीं समझ में आया तो आप जो है इसे फिर से अच्छे तरीके से एक बार देख लीजिए। अगर आपको कोई हिस्सा नहीं समझ में आया तो उसे कमेंट कीजिए, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।